एक सवाल जो जादातर उन कपल्स के मन में होता है जो की अब पेरेंट्स बनने के बारे में सोच रहे हैं वो है कि इंट्रकॉर्स करने के कितने टाइम बाद जो है नियुकरा से प्रική साइक या फिर चाने आज हम डिटेल में डिसकुस करने वाले हैं So, video is gonna be very interesting and useful for you. Watch till the end. Let's start. So, I am going to explain you with the diagram of the help that you will clear every single thing. So, this is our female reproductive system. This is our vagina, which we call the vagina. And the upper part is our uterus. And the two tubes we call the fallopian tube. Where we call an enda or egg, which we call the ovary. So, what happens when the sperm is in your vaginal part during intercourse? So, in the essay, the sperm is so much motile, their mortality speed is so much. Because the sperm is so much longer in your vaginal part, fallopian tube, They will enter a fat day from fallopian tube. This means that if you have surgically intercourse, then you are now in your vaginal part. So, we have to make sure that the sperm is in your fallopian tube. जो है साइकल चली हुई है या आपका फर्टाइल जो टाइम था पूरे मत का वो चला हुआ है कि नहीं इस पर मैंने लग से बहुत सारी वीडियो बनाई हुई है कि आप अपना ओविलेशन डे कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं कौन सा टाइम प्रेगनेसी के लिए सबसे ज़ बता देती हूँ ओविलेशन एक ऐसा टाइम होता है जब आपकी बच्चे दानी से एक अंडा रिलीस होता है और उस ताइम पे अगर उसको स्पर्म मिलता है तो उसकी फर्टिलाइजेशन होती है अगर आपका ओविलेशन पीरेड या फर्टाइल जो विंडो है वो नहीं चली हुई है ऐसे में अगर स्पर्म सापके फिलोपियन टूब तक पहुंचते भी है तो फर्टिलाइशन नहीं होती है क्योंकि उस ताइम पे बच्चे दानी का मुझ बंध होगा तो किस ताइम पे ओविलेशन होता है मैंने अलग से वीडियो बनाई हुई सबके लिंक मे दे दूँगी अब बात करते हैं कि अगर आपका फर्टाइल विंडो भी चला हुआ है और आपका ओविलेशन चला हुआ है तो ऐसे में प्रेगनेसी कितने टाइम में होती है जब आपका जो डे वन में ही जब बच्चे दानी के मुझ के पास आपके स्पर्म्स एंटर हो ज के लिए और वो एक स्पर्म जो है उसको फर्टिलाइस्ट कर देता है यह फर्टिलाइजेशन होने के बाद यह सब कुछ डे वन में ही हो जाता है उसके बाद जो हमारा फर्टिलाइस्ट एग होता है जिसको हम जाइकोट भी बोलते हैं इसके जो है डिवीजन होने लग जा तो आपने सोना होगा, कि हमारी पूरी body वह सेल से ही बनी हुई है, तो वह एक first cell होता है, जो बना है, तो इसे, two genes से, वह एक है हमारी sperm और दूसरा है हमारा ovary, इन दोनों को मिलकर ही है, हमारा zygote ready हो जाता है, Zygote की आगे cleavage स्टार्ट हो जाती है Day 1 में 1st cleavage होती है जिसमें वो 1-2 cell बन जाते है उसके बाद Day 2 में 2-4 cell बन जाते है Day 3 में 3 या 4 में 3-4 दिन में 4-8 cell बन जाते है जिसको हम Morula बोलते है जब ये आपका 4th day चला होता है ये Morula पुरा develop हो जाता है जिसमें 8 cells होते हैं उसके बाद इसके चारो तरफ एक coating आजाती है जिसको हम बोलते हैं Capsulated Morula तो ये हमारा सारा 4th या 5th day में जो है आपका ये Capsulated Morula बन के तियार हो जाता है उसके बाद cell की further और development होती है और बन जाता है आपका एक early plastosis ये भी एक तरह का मास का ही टुकड़ा होता है जिसमें cell की divisions हो रही होती है ये होएगा आपका 5th to 6th day में उसके बाद 7th day में वो ब्लास्टोसिस और जादा मैचियोर हो जाएगा Late Blastosis stage बोलते हैं उसके बाद finally उसकी इम्प्लांटेशन हो जाती है जो कि सबसे जादा important step होता है pregnancy को ठहरने का मतलब अगर ये जो implantation है ये successfully हो जाए तो ही आपका बच्चा जो हो ठहरता है या pregnant होते हैं तो इसमें क्या होता है जो वो blastosis वो जो cell का टुकड़ा जो cell division होई हुई थी वो जो blastosis था वो जाके आपके uterus की lining पे चिपक जाता है जिसको आप बोलते हैं implantation और ये जो पूरा time period है ये आपका इसमें लगता है 7 से 8 दिन तो आपके जब 7 तो 8 ते after intercourse चला होगा तो उस time पे आपका जो है uterus से lining पे वो blastosis का implantation हो जाएगा तो इस time पे अगर वो successfully implantation हो जाए तो बोलते हैं कि आपकी जो conceive है आपने वो कर लिया है आपकी pregnancy जो है वो पॉस्टिवाइगी तो इसके बाद हमारे body में काफी सारे changes देखने को मिलते हैं जैसे आपको कुछ changes देखने को मिल सकते हैं जैसे आपको हल्की थकावट हो सकती है चकर आना एक बहुत ही आम सी बात है आपका उल्टी आने को मन हो सकता है कईों को मन होता है कईों को उल्टी आ भी जाती है क्योंकि इस वाज़ा से इस टाइम पे काफी जाद आपके body में hormonal changes होने लग जाते हैं और आपकी body में जो है ब्लड में आपके और आपके urine में HCG human gonadotropin hormone जो है secret होना start हो जाता है तो इस टाइम पे अगर आप प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं और यूरीन से अगर आप प्रेगनेंसी टेस्ट करेंगे या ब्लड से आप प्रेगनेंसी टेस्ट करेंगे हैं कि आपको थकावट आ रहे हैं इन सब को हम नजर अंदास ही करते हैं तो पहला जो symptom हम जादा तर्मानते हैं वो यह है कि मारे periods मिस हो गए है तो यह सब चीजें उससे भी 10 से 12 दिन पहले हो गई होती है implantation और यह सब कुछ और आपकी urine में जो है HCGB निकलना स्टार्ट हो जाता है जिक्रीट होना स्टार्ट हो जाता है तो आप intercourse के 7-8 दे में आपकी जो pregnancy है वो ठहरती है लेकिन डिपेंट करता है कि उस टाइम पर आपका ovulation चला हुआ है या नहीं चला हुआ आपको सब कुछ समझ आ गया होगा मैंने आपको clear कर दी एक एक चीज़ की कैसे आपकी जो है जो है fertilization होती है कैसे divisions होती है कैसे implantation होती है कब आपको जो है उसके symptoms नजर आने जो है start होते हैं और कब जो है आपको एक final जो है pregnancy के बारे में सोच रहे हैं तो वो है कि एक right time पे जो है intercourse करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि ovulation जो है उस time पे हो और fertilization और implantation successfully हो सके अगर आपके mind-making type का कोई confusion हो मुझे comment section में ज़रूर बताएगा वीडियो अगर अच्छी लगी हो वीडियो को lecture कीचे चैनल को subscribe करके bell icon शुरूर दबा लिजेगा क्योंकि इस चैनल पे आपको pregnancy care, child care, gender predictions related videos देखने को मिलती रहेंगी thanks for watching